Hey guys, once again welcome back to the channel. You are with Shivangi Ranjana. मुझे पता है आप लोगों ने मेरा पहले का भी बहुत सारा वीडियो देखा होगा और स्पेशली लास्ट टू वीडियोस तो आप लोगों ने देखा ही होगा। फिर से मैं ब्लॉगिंग कर रही हूँ यहाँ के वॉर से रिलेटेड और अभी तक हम लोगों को कोई भी हेल्प नहीं मिला है और लोग मैसेज करते हैं, बहुत सारे लोग सब जगह मैसेज करते हैं आ, सोशल नेटवर्क से रिलेटेड और सब जगह कि इवैक्यूएशन हो रहा है फिर भी आप क्यों नहीं जा रहे हो, क्यों नहीं कर रहे हो। अरे भाई, आप लोग भी पढ़े लिखे इंसान हो, आपको भी पता है, एजुकेटेड इंसान कोई भी गूगल पे सर्च करके देख सकता है कि ईस्ट से वेस्ट तक जाने में कितना टाइम लगेगा बाई रोड या कैसे भी, क्योंकि अभी कोई ट्रांसपोर्टेशन भी नहीं है जिससे हम जा सके और हमें कोई सेफली यहाँ से ले जाने वाला भी नहीं है। एम्बेसी भी कोई हेल्प नहीं कर रही है अभी, उनका ही हेल्प हो रहा है जो ऑलरेडी वेस्ट में रहते हैं और जहाँ से पोलैंड का बॉर्डर, रोमानिया, स्लोवाकिया, हंगरी, ये सब का बॉर्डर बस 100 टू 200 किलोमीटर है, बस वो लोग को ही हेल्प मिल पा रहा है। और वैसे भी वो लोग सेफ जोन में है, उन लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है। उधर किसी भी सिटी में ये मिसाइल नहीं छोड़ा जा रहा है, कोई भी टैंक से शेलिंग वगैरह कुछ भी नहीं हो रहा है। और यहाँ एक भी दिन ऐसा नहीं है कि नहीं हो रहा है। अब हम लोग बिल्कुल डर चुके हैं और धीरे धीरे बहुत ज़्यादा होपलेस होते जा रहे हैं। पहले तो शुरू के एक दो दिन हमें लगा कि चलो हम निकल जाएंगे, हमारे गवर्नमेंट मोदी जी निकाल लेंगे हमें, इवैक्यूएशन प्रोसेस शुरू हो रहा है, हमें बहुत उम्मीद था। लेकिन अब धीरे धीरे हमारा उम्मीद भी जो है ना, अब क्या बोलूँ मैं, सोचती हूँ बोलूँ, बट मैं सोचती हूँ क्या बोलूँ, कोई तो सुनने वाला है नहीं, किससे बोलूँ। और अब हमारे हाथ में कुछ रह नहीं गया है कि हम अपने मर्जी से कुछ कर सकते हैं। पूरा पूरी अब हम गवर्नमेंट पर ही अभी डिपेंडेंट है, वही हमें कुछ कर सकते हैं। और कहते हैं अभी भी इवैक्यूएशन के लिए यहाँ का एम्बेसी और गवर्नमेंट बोले कि आप Poland border, Romania border, Slovakia यहाँ आओ, हंगरी के पास आओ, वहाँ से इवैक्यूएशन हो रहा है। अब आप ही बताओ, क्या आप चाहते हैं कि हम मर के जाएं? कौन जानता है कि किस टाइम कहाँ मिसाइल लगे कहाँ नहीं लगे, क्योंकि ये देखकर तो मार नहीं रहे हैं कौन इंडियन है, कौन यूक्रेनियन है और या फिर कौन दूसरे इंटरनेशनल स्टूडेंट है। मिसाइल फायरिंग कहाँ किस पर जाकर लगे किसी को पता नहीं होता है और शेलिंग का भी कोई वो नहीं है। अभी आज का मैं बता रही हूँ, आज है ट्वेंटी एट्थ फैब, अभी एक घंटे पहले यहाँ पर अभी टाइम हो रहा है थ्री थर्टी यूक्रेन का टाइम, और अभी यहाँ पर दो बजे के अप्रॉक्स हमारे, हम जहाँ अभी रह रहे हैं हम लोग यहाँ से लगभग दो किलोमीटर के अराउंड अभी शेलिंग की वजह से तीन चार लोगों की डेथ हो गई है। वो बाहर निकले थे पानी लेने के लिए जस्ट अपने घर के बगल में। तो वही बता रही हूँ, यहाँ पर कोई ठीक नहीं है कब क्या होगा। हमारा बाहर हम गए हुए कितना टाइम हो गया, जो हमारे पास स्टॉक अवेलेबल है बस उससे ही हम काम चला रहे हैं। पता नहीं अब एक दो दिन में ये भी खत्म होने वाला है, उसके बाद क्या होगा। अब तक तो हॉस्टल में थोड़े बहुत हम लोगों को दिया जा रहा था, धीरे धीरे अब हॉस्टल पे अथॉरिटी क्या करे, इनके पास जितना स्टॉक है थ्री हंड्रेड स्टूडेंट हम एक साथ एक बंकर में रह रहे हैं, वो इतना करे यही काफ़ी है। अब हमारे पास भी जो भी कुछ था वो भी ख़त्म हो रहा है और हमारा अथॉरिटी हमें हेल्प भी करे तो कैसे करे। सुपरमार्केट का स्टॉक ख़त्म हो चुका, वो कहाँ से लाए, कुछ मिले तब तो हमें हेल्प भी कर पाए। और यहाँ पर कुछ भी खुला नहीं, यहाँ तक कोई इंसान अगर बीमार हो जाए तो हॉस्पिटल तक बंद है, एम्बुलेंस तक नहीं मिलने वाला।
ऐसा स्थिति हो चुका है। और लोग मैसेज कर रहे जा क्यों नहीं रहे हो, इवैक्यूएशन हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा यार तुम लोग पढ़े लिखे हो यार, मेरे को तो कभी कभी गुस्सा आता है, बट मैं गुस्सा भी क्या करूं, मैं तो खुद ही मजबूर हूँ। आप लोग देखो कहाँ से इवैक्यूएशन, वेस्ट से हो रहा है और मैं ईस्ट में रहती हूँ, रेड जोन है, यहाँ से 50 टू 60 किलोमीटर अप्रॉक्सीमेटली होगा रसिया बॉर्डर। और यहाँ पे कंटिन्यू कंटिन्यू अभी मैं जस्ट ग्राउंड फ्लोर पर बैठकर वीडियो बना रही हूँ, बिकॉज मैं अभी बंकर से निकल कर आई हूँ। बंकर में नेटवर्क ही नहीं आ रहा, अब कभी आता है कभी नहीं रहता है। तो मैं वीडियो बनाने के लिए बैठी हूँ ग्राउंड फ्लोर पर पाँच मिनट के लिए बस। तो मैं नहीं, हम लोग, मैं क्या, हम लोग कोई नहीं जा सकते, हम लोग सब फंसे हुए हैं, कैसे जाएं? कोई हेल्प करके यहाँ से कम से कम बॉर्डर तक तो एम्बेसी वाला सेफली हम लोगों को पहुँचा दे, कोई ट्रांसपोर्टेशन वगैरह करे हमारे लिए, कोई ट्रेन या कुछ भी। तो वो लोग ये सब में कोई हेल्प नहीं कर रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन यहाँ से उस बॉर्डर तक। अब आप बताओ 1500 किलोमीटर अप्रॉक्सीमेटली है यहाँ ईस्ट से वेस्ट जाना, जहाँ से हमें बॉर्डर तक हम जा सकते हैं। अब 1500 किलोमीटर हम लोग कैसे जाएं? और लोग कहते हैं जाओ, कैसे जाऊं भाई, बाहर निकलूंगी बम लग गया, मिसाइल मार रहे हैं, पता नहीं किस पे लग जाए, कौन जानता है। फिर हमारे पेरेंट्स का क्या होगा, उन लोगों का भी रो रो कर बुरा हाल हो गया है। दिन भर तो बात होती है, घर से कॉल आता है, रिलेटिव्स कॉल करते हैं, सब लोग परेशान हैं। मैं बता नहीं सकती हूँ, इतना बुरा हाल अब धीरे धीरे होता जा रहा है। आज पांचवा दिन है, पाँच दिन पर आज थोड़े देर के लिए, बस पाँच मिनट के लिए मौका मिला था, तो आज मैं नहा कर आई हूँ। पाँच दिन से नहीं नहाए बिना आप समझ सकते हो, और एक धूल डस्ट वाले बंकर में बैठे रहना क्या हाल हो चुका है, मैं नहीं एक्सप्लेन कर सकती इतना कुछ। कितना कुछ बताऊँ मैं, एक घंटे का ब्लॉग डालूँ क्या, एक घंटे का वीडियो बनाऊँ क्या? एक घंटे का वीडियो बनाऊंगी तो कोई देखेगा नहीं, सोचेगा पता नहीं इतना क्या बोल रही है। तो मैं शॉर्ट वीडियो में ज़्यादा कुछ बताने का कोशिश करती हूँ। अब आप लोग भी समझो हम कैसे जाए। प्लीज़ कुछ करो, प्लीज़ ये वीडियो शेयर करो, हमें स्पेशली Kharkiv city से इवैक्यूएशन करें। यहाँ मोर देन थ्री थाउजेंड Indians हैं, यहाँ से इवैक्यूएशन करेंगे तो बहुत सारे बच्चों का जान बच सकता है। बहुत सारे फैमिली जो अभी तक रो रहे हैं, जिनका मेंटल हेल्थ पूरा ख़राब हो चुका है, हम बच्चों का अब मेंटल हेल्थ पूरा ख़राब हो चुका है, समझ नहीं आता है क्या करें। हम लोगों का हेल्प हो जाएगा। जो ऑलरेडी अच्छे से रह रहे हैं उनको तो आप लास्ट में भी इवैक्यूएट करोगे तो चलेगा, जो ऑलरेडी ये सारे समस्या से जूझ रहे हैं उन्हें बचाओ प्लीज़, रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है। मैं एक हाथ से ब्लॉगिंग कर रही हूँ इसलिए मैं कैसे बताऊँ, प्लीज़ समझो अब आप लोग। और मैं यहाँ का सिचुएशन आप लोग न्यूज़ में सब जगह देख ही रहे हो, मैं क्या वीडियो में शेयर करूँ, बस मैं अपनी बातें बता रही हूँ। हो सके तो जल्दी से जल्दी Kharkiv city, जो कि सेकंड बिग सिटी है ukraine का, कैपिटल सिटी के बाद, यहाँ आप लोग सब अब जान गए होंगे जिसे नहीं भी पता है तो आप लोग मैप देख सकते हैं, ukraine का मैप देख सकते हैं, ukraine के सिटी का मैप देख सकते हैं, कौन कौन सा सिटीज़ है यहाँ पे और इवैक्यूएशन कहाँ से हो रहा है, कौन से शहर से और कहाँ डेंजर जोन कौन कौन सा है ukraine का, आप लोग ये भी देख सकते हैं। तो प्लीज़ कुछ उल्टा सीधा बोलने तुम लोग जा क्यों नहीं रहे हो, इवैक्यूएशन तो हो रहा है। जो आपके पास थोड़ा नॉलेज है उसका कम इस्तेमाल करके आप लोग पहले देख करके तब ऐसा सवाल किया करें तो हमें भी लगेगा कि आप कुछ पूछ रहे हैं। मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी हम सबको इवैक्यूएट करवाओ। अब Kharkiv में आओ इवैक्यूएशन के लिए और यहाँ से सबसे पहले अब इवैक्यूएशन कराओ और कैपिटल सिटी कीव से। Thank you. और मैं होप करती हूँ अब आप लोग जल्दी करवाओगे विद इन वन टू डेज़ और देखती हूँ आगे क्या स्थिति होता है, फिर मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए बाय।